नमस्कार, Jansatta में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आरुषि श्रीवास्तव। असम के गुवाहाटी में बैठे शिवसेना के बागी नेता एकनाथ शिंदे उनके समर्थक विधायकों से पार्टी ने एक बार फिर मुंबई लौटने की अपील की है। राज्यसभा सांसद संजय राउत ने गुरुवार को मीडिया से बात करते हुए कहा है कि महाराष्ट्र के बाहर जो विधायक हैं उन्होंने हिंदुत्व का मुद्दा उठाया है। जो चाहते हैं कि शिवसेना को गठबंधन से निकालना चाहिए उन्होंने मुंबई आना चाहिए। हिम्मत करके यहां आए और साथ बैठक करके बात करें। यहां आकर बात करो तो शिवसेना महाविकास अघाड़ी से भी बाहर आने को तैयार है। फ्लोर टेस्ट हुआ तो हमारी जीत होगी। 24 घंटे में मुंबई और उद्धव ठाकरे के साथ बैठक करके बात करो। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा है कि हमें भरोसा है कि उद्धव ठाकरे जल्द ही सीएम आवास वर्षा को लौट चलेंगे। इस पूरे मुद्दे पर क्या अपडेट्स हैं ये हम आपको बताते हैं इस वीडियो के माध्यम से। इतना ही नहीं, संजय राउत ने यह तक कहा है कि हमारे कुछ विधायकों का अपहरण किया गया है। जो विधायक गुवाहाटी में हैं उनमें से 21 हमारे संपर्क में हैं और वे वापस आना चाहते हैं। इस बीच सूरत में एकनाथ शिंदे कैंप से निकले और नितिन देशमुख से कहा कि पहले भी कई बार सरकार को गिराने की साजिश की गई है। कुछ लोग हिंदुत्व की बात करते आए हैं। यदि हम सरकार से सहमत नहीं थे तो उद्धव ठाकरे से मिलकर अपने पद से इस्तीफा दे देना था, लेकिन कुछ विधायकों को लेकर ही वे लोग भाग गए। मीडिया से हमारी मांग है कि महाराष्ट्र के जो हालात हैं वे ही दिखाए जाए। इतना ही नहीं, इसके अलावा एक और विधायक कैलाश पाटिल ने कहा है कि मुझे सूरत से मुझे सूरत में रखा गया था। इसी बीच एकनाथ शिंदे गुट ने भी वीडियो जारी कर समर्थकों का जो जितने विधायक हैं उनके पास उनकी वीडियो जारी कर दिखाया है कि उनके पास कितने विधायक हैं, उनकी शक्लें कौन है, उनके नाम के साथ जारी किया है। बयालीस विधायक वीडियो में देखे जा रहे हैं जो शक्ति प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं, नारे लगाते हुए नजर आ रहे हैं। उनका कहना है कि एकनाथ शिंदे संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। देखिए, आपको बता दें कि इतनी बड़ी बगावत के बाद भी शिवसेना की ओर से एकनाथ शिंदे और इनके गुट के लिए कड़े शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है। इससे साफ है कि शिवसेना का रुख नरम है और वह किसी तरह एकनाथ शिंदे गुट को मनाना चाहती है। इससे पहले बुधवार शाम को उद्धव ठाकरे ने भी एक भावुक भाषण देते हुए बागी विधायकों से वापस आकर बात करने की अपील की थी। इसके साथ ही आपको बता दें कि इस पूरे मुद्दे पर संकट के चलते एनसीपी और कांग्रेस ने भी हलचल जो है तेज हो चुकी है। एनसीपी की मीटिंग का मीटिंग के दौरान आज शरद पवार ने कहा है कि हम सरकार बचाने के लिए उद्धव ठाकरे के साथ हैं। मीटिंग के बाद जयंत पाटिल ने कहा है कि हमें बहुत कुछ मालूम नहीं है। कल शाम को पवार साहब ने उद्धव ठाकरे से मुलाकात की थी। हम सरकार बचाने के लिए प्रयास करेंगे। इसके अलावा ही उन्होंने ये भी कहा कि शरद पवार ने कहा है कि सत्ता से बाहर रहने के संघर्ष के लिए भी हम तैयार हैं।
इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसके साथ ही महाराष्ट्र के पल टू पल की अपडेट्स, महाराष्ट्र के हलचल की एक एक अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तब तक के लिए आपको बने रहना है हमारे साथ Jansatta पर।